ये हमारी सिया के साथ हमारा पहला नया साल होने जा रहा है। सभी को नए साल की शुभकामनाएं। जय श्री राम। सभी को राम राम, सनातन धर्म की जय। तो सभी को नव वर्ष की भी हार्दिक शुभकामनाएं मेरी तरफ से भी, पलक की तरफ से भी और सिया की तरफ से भी। ये हमारी सिया के साथ हमारा पहला नया साल होने जा रहा है और आप सबको इसी तरह से हमारे ब्लॉग्स, वीडियोस आगे आने वाले दिनों में भी दिखते रहेंगे। क्यों पलक, क्या बोलोगी?
अ, सबसे पहले तो सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं नए साल की, और सबके लिए ये साल खुशियों भरा आए और अच्छा अच्छा साल आए ये सबके लिए। अ,
तो चलिए, ये नया साल हम पलक और मैं और सिया किस तरह से अपना आज का थर्टी फर्स्ट मनाएंगे वो भी आपको अभी इस ब्लॉग में देखने को मिलेगा। तो अभी सिया भी बड़ी एक्साइटेड है और जल्दी ही आपको हम सिया से मिलवाएंगे भी और 2024 में एक ब्लॉग में आपको ज़रूर मिलाएंगे सिया से। तो चलो बाकी ब्लॉग में और खूब सारी बातें करते हैं। तो वैसे नया साल जो सबके लिए खुशियाँ लेकर आए और पिछले साल जिन लोगों ने के साथ कुछ अच्छा नहीं भी बीता हो, हम भगवान से प्रार्थना करेंगे कि उनके लिए नया साल अच्छा है। क्यों पलक, क्या कहेंगे नए साल पर?
अ, यही बोलेंगे कि खुशियों भरा आए ये साल, भगवान से बस प्रार्थना करो। अ, और आज थर्टी फर्स्ट है तो अच्छे से एंजॉय करो, सेलिब्रेट करो। अ,
हाँ बिल्कुल अच्छे से एंजॉय करो, लेकिन ध्यान रखें कि गाड़ी वगैरह तेज़ मत चलाएं, एक्सीडेंट होने का खतरा होता है और बाहर ज़्यादा शोर शराबा भी नहीं करें क्योंकि कई फैमिलीज़ भी आई होती हैं, उन फैमिलीज़ के साथ कोई तंग नहीं करे किसी को। और हमारा भी ये सिया के साथ पहला नए साल की हम सेलिब्रेशन कर रहे हैं, तो बाकी आपको ब्लॉग में दिखाएंगे हम आज सिया के साथ किस तरह से आज सेलिब्रेट करते हैं न्यू ईयर। तो आप सभी को शुभकामनाएं। फर्दर आप ब्लॉग देखिएगा, हमारा ये ब्लॉग है नए साल का, मेरा, पलक और सिया का।
और हमें सुबह, अभी तो हमने सेलिब्रेशन की, ले, लेकिन हमें फर्स्ट को सुबह उठ के अ, मंदिर जाना चाहिए और भगवान का आशीर्वाद लेना चाहिए।
तो हम भी जाएँगे सिया को लेके।
बिल्कुल सही कहा और हमारे तो हमारे जम्मू में तो बावे वाली माता है तो हमें बावे वाली माता के ज़रूर जाना चाहिए माथा टेकने के लिए। और मैं तो चाहूँगा कि सभी लोग अपने अपने धर्मों के अपने अपने धर्मों के अनुसार मंदिर, गुरुद्वारे, मस्जिद, चर्च हर लोग जाएँ और अपने धर्म को और आगे बढ़ाएँ।
हम्म हम्म हम्म।
तो आज मैंने, सिया ने और पलक ने मनाया आज सिया के साथ पहला नया साल। बहुत अच्छा रहा और पिछले साल तो हमारे साथ सिया नहीं थी, इस साल हमने हमारे साथ सिया है है ना पलक?
हमारे ये ईयर तो हमारे लिए बहुत स्पेशल रहा है क्योंकि हमारी लाइफ में सिया आई है। तो मेरे लिए हमारे लिए तो बहुत स्पेशल रहा है। तो आज हमारा इसका फ़र्स्ट न्यू ईयर था तो हमने सेलिब्रेट किया है।
बिल्कुल हमने सेलिब्रेट किया और हमने आज गाजर का हलवा बनाया था और गाजर का हलवा आज हम सबने, क्योंकि मैंने सोचा कि केक क्यों काटना है, चलो बर्थडे पे तो केक ही सब लोग लाते हैं, लेकिन हमने वैसे हलवा भी बनाया था घर पे और आज हमने गाजर का हलवा बनाया था।
हाँ जी।
और आप भी मीठा खा के जो नया साल है उसका स्वागत करें, क्योंकि मीठे से ही स्वागत होना चाहिए। अब सिया थोड़ा तंग कर रही है और ये नया साल सबके लिए खुशियाँ लेकर आए।
हम्म।
मैं और पलक और सिया आपको अच्छे अच्छे ब्लॉग्स दिखाते रहेंगे, है ना पलक? अच्छे अच्छे ब्लॉग्स और भी आएंगे।
हाँ, अब तो सिया बड़ी हो गई है तो हम अब अच्छे अच्छे ब्लॉग्स बनाने की ट्राई करेंगे। और
बिल्कुल, और आप जल्दी ही हमारे ब्लॉग्स और भी देखेंगे। फिलहाल आप लोग इस तरह से हमारे ब्लॉग्स पे अपना प्यार बनाए रखें। तो ये नया साल आप सबके लिए मंगल में रहे। सभी को जय श्री राम, सनातन धर्म की जय।
जय।